तो सबसे पहले आप सभी को नमस्ते, सभी को राम राम। दोस्तों उम्मीद है कि आप सभी स्वस्थ, मस्त और बेहतर होंगे। और आज का हमारा जो सेशन रहने वाला है, ग्यारहवां सेशन रहने वाला है। आप सभी लोग एक बार फिर से इस सेशन से जुड़ जाइए और मैं थोड़ा सा इस क्लास को सेट कर देता हूं। तब तक आप लोग इस सेशन को थोड़ा शेयर कर, कर सकते हैं अपने स्टूडेंट के साथ में, या आपके जो भी मित्र हैं उनके साथ में इस क्लास को जरूर शेयर कर दीजिएगा। बहुत ही शानदार सेशन रहेगा। दोस्तों बताना चाहूंगा, इस सेशन में हम जो क्वेश्चन करेंगे सीधा सीधा या तो आपके एग्जाम में छप के आएंगे या नहीं आएंगे तो मैं जो सॉल्यूशन बता रहा हूं यहां से भी आपके काफी क्वेश्चन जो है आ सकते हैं। तो ये 25 से 30 मिनट का जो सेशन रहेगा इसको ध्यान से सुनिएगा। शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। बता देना चाहता हूं, अगर आप इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बेस्ट नोट्स के लिए Study8home जो एंड्रॉइड एप्लीकेशन है उसको जरूर आप ज्वाइन कर लेना। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं इस सेशन की। भाई सबसे पहला प्रश्न हमारे सामने स्क्रीन पे आने वाला है, तो आप लोग इस क्वेश्चन को पढ़िए और ध्यान से इसका जो आंसर है आपको देना है, ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न की ओर। स्क्रीन प्रॉपर दिखाई दे रही है ना? चलो कोई बात नहीं। सबसे पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी कार्यशाला में सामान्य गतिविधि नहीं है? कार्यशाला का मतलब होता है सर्विस सेंटर। सर्विस सेंटर पर कौन सा काम नहीं होता, यह चीज आपको यहां पर बतानी है। तो सबसे पहला है चेंजिंग ऑयल, ऑयल चेंज करना बिल्कुल होता है। Minor engine tune up, engine की ट्यून अगर चेंज हो गई उसको, उसको सही करना। व्हीकल को वॉश करना, वॉश प्रोसेस ये भी होता है। Filling fuel tank, fuel tank को हमेशा पेट्रोल पंप पर भरा जाता है, इसलिए ऑप्शन डी यहां पर नहीं होता। दूसरी बात यहां से प्रश्न आता है कि आपका जो सर्विस सेंटर होता है, सर्विस सेंटर, सर्विस सेंटर जो होता है, सर्विस सेंटर पर आप गाड़ी की सर्विस करवाते हैं तो आपको एक जॉब कार्ड मिलता है। जॉब कार्ड के ऊपर यह होता है कि आप इस गाड़ी में क्या-क्या ठीक करवाना चाहते हैं, मिस्त्री क्या-क्या ठीक करेगा, और इसके ऊपर कस्टमर के हस्ताक्षर भी होते हैं। यह बात आपको ध्यान रखना है। तो जॉब कार्ड किस काम के लिए होता है? कोई भी गाड़ी सर्विस स्टेशन के ऊपर सर्विस के लिए जाती है तो क्या क्या चीजें इसमें सर्विस होगी, क्या-क्या काम आज हुआ है या होगा, वो चीजें सर्विस सेंटर पर जॉब कार्ड के अंदर एंटर किया जाता है। एक होती है लॉग बुक। दोस्तों मैं बता देना चाहता हूं, लॉग बुक जो होती है वो क्या होती है? लॉग बुक दोस्तों होती है जब आप किसी ट्रिप पे जाते हैं गाड़ी लेके, तो लॉग बुक में यह इतिहास रहता है कि आपकी गाड़ी कहां से कहां गई, कितनी डिस्टेंस थी, कौन गाड़ी ड्राइव कर रहा था, कितने यात्री बैठे थे, किस पर्पज से आप गए थे। ये चीजें लॉग बुक के अंदर रहती है। Log log book, job card, इन दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए।
वाहन द्वारा तय की गई दूरी को दर्शाने के लिए किस मीटर का उपयोग किया जाता है? मल्टीमीटर, स्पीडोमीटर, ओडोमीटर, टेकोमीटर। इसका राइट आंसर होगा टेकोमीटर। आप सभी को पता है गाड़ी में एक मीटर होता है जिसके ऊपर आरपीएम लिखा रहता है और गुणा हजार लिखा रहता है, ठीक है। ये जो मीटर होता है, इस मीटर में माना कि एक यहां पर एक होता है, एक यहां दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, इस टाइप से होता है। तो हमारी सुई जहां पर जाती है उसको गुणा करा दो हजार से, मतलब कि तीन का मतलब तीन हजार होगा, चार का मतलब चार हजार होगा, दो का मतलब दो हजार होगा। यह होता है आपका आरपीएम मीटर, जो कि इंजन की शाफ्ट की घूमने की, इंजन शाफ्ट, इंजन शाफ्ट एक मिनट में कितने चक्कर लगाती है उसके बारे में बताती है। आरपीएम की फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, रिवॉल्यूशन पर मिनट, रिवॉल्यूशन पर मिनट, याद रखना भाई, प्रश्न आ सकता है। अगला प्रश्न, मोटर वाहन अधिनियम में दंडात्मक धारा खाली स्थान के तहत बिना लाइसेंस के गाड़ी चलाने पर जुर्माना लगता है। अब यहां पर देखो ध्यान देना है, बिना लाइसेंस के गाड़ी चलाने पर जुर्माना होता है, विदाउट डीएल, विदाउट डीएल गाड़ी ड्राइव करेंगे तो धारा तीन का ऑफेंस होगा, ठीक है। और यहां पर आपको ध्यान देना है, तीन का ऑफेंस करने पर धारा एक सौ इक्यासी लागू होती है, पांच हजार का जुर्माना होगा, थ्री मंथ की जेल भी हो सकती है, ठीक है। अब आप कहेंगे फिर 180 क्या है, तो 180 है धारा तीन एवं या धारा चार का उल्लंघन करने पर मोटर मालिक जो होता है उसका एक दायित्व होता है कि वो बिना ड्राइविंग लाइसेंस और छोटे उम्र के व्यक्ति को आप अपनी गाड़ी नहीं देगा। धारा पांच का उल्लंघन करने पर धारा 180 भी लागू होती है, उसके तहत भी मोटर वाहन के मालिक के ऊपर पांच हजार का जुर्माना, तीन महीने की जेल हो सकती है। लेकिन आपसे सीधा सा पूछा जाए कि बिना लाइसेंस के गाड़ी चलाने पर, बिना लाइसेंस के गाड़ी चलाने पर जुर्माना कितना होगा, तो धारा एक सौ इक्यासी, पांच हजार, तीन महीने की जेल हो सकती है। मोटे मोटे मच्छर आपको याद होंगे, अगर आपने बिना डीएल के चलाया और आपने दादागिरी करी, मैं तो ऐसे ही चलाऊंगा पुलिस वालों के साथ में, फिर भाई मोटे मोटे मच्छर तैयार हैं आप लोगों के लिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। एक मोड़ के पास पहुंचते समय चालक क्या करना चाहिए? को आगे के वाहनों को ओवरटेक नहीं करना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है यार, अच्छी बात लिखी है, यानी कि मोड़ के पास में कभी भी हम ओवरटेक नहीं कर सकते। को बिना किसी हॉर्न के धीमी गति से ओवरटेक करना चाहिए, बिना किसी हॉर्न के धीमी गति से, न तो धीमा करना है और हॉर्न के साथ में भी नहीं करना है, तेज गति से भी नहीं करना है। मोड़ के पास आप ओवरटेक करेंगे ही नहीं, ठीक है, गलत हो जाएगा। लगातार हॉर्न बजाते हुए मध्यम गति से, यह भी गलत हो जाएगा, ओवरटेक करना ही नहीं है। तेज गति से भी नहीं करना। आप सभी को पता होगा ओवर स्पीड, ओवर स्पीड का भी एक रूल बनाया गया है। स्पीड का जो नियम है वो धारा 112 में लिखा है। ऑफेंस करेंगे धारा एक है और छोटी गाड़ियों के लिए 2000 तक का जुर्माना होता है, बड़ी गाड़ियों के लिए 4000 तक का जुर्माना होता है। 2000 तक का मतलब है 1000 से 2000, 4000 तक का मतलब है 2000 से 4000 के बीच में जो है एलएमवी और एचएमवी के लिए अलग अलग जुर्माना ओवर स्पीड के लिए रखा गया है। ठीक है, आप सभी को पता होगा हर गाड़ी के लिए स्पीड की लिमिट फिक्स की गई है। जैसे छोटी कोई कार होगी, कार होगी तो वो नेशनल हाईवे के ऊपर 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार की पर आवर, इसे ज्यादा नहीं चल सकती, है ना। तो ये नियम होता है, तो हर गाड़ी के बारे में आपको ध्यान रखना है। कोई कॉमर्शियल गाड़ी है, कॉमर्शियल व्हीकल है, तो ये 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से किसी भी हालत में तेज नहीं चल सकता। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक आईसी इंजन के स्नेहन का कार्य नहीं है? यानी कि इंटरनल कंबशन इंजन में लुब्रिकेशन का काम नहीं है। हालाँकि ये क्वेश्चन यार रिपीट हुए से कैसे लग रहे हैं पता नहीं, रिपीट हुए हैं, अच्छे क्वेश्चन है भाई। गतिमान भागों के टूट फूट को कम करना बिल्कुल ठीक है, गतिमान भागों के बीच घर्षण को कम करना ठीक है, कार में परफ्यूम की महक देना गलत हो जाएगा, और कुशनिंग प्रभाव इफेक्ट प्रदान करना तो ये भी ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी गलत हो जाएगा और इसमें नहीं है यही पूछा गया है, है ना। परफ्यूम यानी कि अच्छी सुगंध देना, ये तो यार परफ्यूम का काम होगा, इंजन ऑयल का थोड़ी होता है, है ना। लुब्रिकेशन ऑयल का मतलब ही इंजन ऑयल होता है। आप सभी को पता होगा इंजन ऑयल के रूप में गाड़ी में कौन सी ग्रेड का ऑयल काम में लेते हैं, सभी को पता है ना। कमेंट सेक्शन में छाप दीजिए। देखें प्रश्न संख्या छह, निम्नलिखित में से कौन सा वाहन ईंधन नहीं है? गाड़ी के लिए ईंधन नहीं है। पीएनजी, डीजल, सीएनजी, पेट्रोल, ये नाम सुना है, ये भी सुना है, ये भी सुना है, ये नहीं सुना भाई, ठीक है, ए हो जाएगा राइट आंसर। निम्नलिखित में से क्या धूम, कोहरे यानी स्मोग के उत्पन्न होने का कारण होता है? स्मोग, धूम, कोहरा क्यों उत्पन्न होता है? वाहनों से भस्मक और उत्सर्जन दोनों से, वाहनों से उत्सर्जन से, भस्मक से। तो भस्मक, इंसिनरेटर और इमिशन फ्रॉम व्हीकल्स, वाहनों से उत्सर्जन निकलता है, इन दोनों ही से जो पोल्यूशन होता है, option number B right answer हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। यह संकेत आपको क्या इंडिकेशन देता है? गोल आकृति में आदेशात्मक हो गया, एरो का निशान तिरछा है, मतलब कि ये कीप लेफ्ट के बारे में बता रहा है। कीप लेफ्ट यानी आपको अपने व्हीकल को लेफ्ट साइड में रखकर चलाना है। तो आगे चलना अनिवार्य, आगे चलना अनिवार्य या बाएं मुड़ना या दाएं मुड़ना, बाएं रहकर चलना यानी it is mandatory to keep left, option number C right answer हो जाएगा। प्रश्न संख्या नौ, अष्टकोण का संकेत आया अभी, अष्टकोण, यह आकृति कौन सी है? अष्टकोण है और रेड कलर में है, मतलब कि ये आदेशात्मक संकेत है। आदेशात्मक कह सकते हैं, अनिवार्य कह सकते हैं, ठीक है। और ऐसे संकेतों का पालन करना जरूरी है और यह संकेत है स्टॉप का, यानी आपको गाड़ी को रोकना है। Option number C right answer हो जाएगा। प्रश्न दस है, वैध पीयूसी यानी कि वैलिड पीयूसी, पीयूसी यानी पॉल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट, प्रमाण पत्र होने के बावजूद यदि कोई वाहन पर्यावरण को प्रदूषित करते हुए पाया जाता है तो वाहन को पीयूसी प्रमाण पत्र रद्द कर दिया जाता है और उसके मालिक को सीएमवी नियमों के नियम 116 के तहत दिनों के भीतर एक नया पीयूसी प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने का निर्देश दिया जाता है। माना कि आपने पीयूसी बनवा लिया, फिर भी आपकी गाड़ी जो है पीयूसी होने के बावजूद पॉल्यूशन कर रही है, तो इसका मतलब ये थोड़ी है मतलब पीयूसी है तो पॉल्यूशन कर सकती है, ऐसा नहीं है। पीयूसी इस बात का मतलब कि प्रूफ होता है, मतलब कि दस्तावेज होता है कि आपकी गाड़ी पॉल्यूशन कर रही है या नहीं कर रही। अगर आपके पास में वैलिड पीयूसी है तो आप लोग यहाँ पे गाड़ी तो चला सकते हैं, लेकिन आपकी गाड़ी पॉल्यूशन तो नहीं कर सकती ना। तो अगर ये सब पाया जाता है कि पीयूसी है लेकिन पॉल्यूशन कर रही है, तो अधिकारी ऐसा निर्देश दे सकते हैं कि आगामी सात कार्य दिवस में आप जो है इस गाड़ी का दोबारा से पीयूसी बनवाएँ। अगर कोई गड़बड़ निकलती है तो फिर आप गाड़ी में गाड़ी की सर्विस करवाएँ, गाड़ी को ठीक करवाएँ ताकि पॉल्यूशन ना करें। तो ऐसा नियम होता है। तो सात दिन का टाइम आपको दोबारा से पीयूसी दिखाने का मिल सकता है। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो फिर आपकी जो आरसी होगी गाड़ी की, आरसी सस्पेंड मानी जाएगी, आरसी सस्पेंड। और ये अगर सस्पेंशन छह मंथ तक अगर लगातार रह गया तो फिर गाड़ी की आरसी कैंसिल हो जाएगी और ऐसी स्थिति में आपको फिर से गाड़ी का पीयूसी बनवाकर गाड़ी का रजिस्ट्रेशन दोबारा से करवाना पड़ेगा। कैंसिल होने के बाद दोबारा होता है, सस्पेंड होने पर आप दोबारा से इसको बहाल करवा सकते हैं। समझ गए ना? आप सभी को पता होगा बिना आरसी के गाड़ी चलाना धारा एक सौ बानवे के तहत एक अपराध माना जाता है। क्या माना जाता है? अपराध, आरसी से संबंधित अपराध। एक वाहन में थर्मोस्टेट वाल्व का एक घटक होता है, आप सभी को पता होगा। गाड़ी में होता है रेडिएटर, ये होता है रेडिएटर, रेडिएटर ये इसका अपर होज पाइप होता है, ये जो इंजन से आता है, ठीक है, और ये इसका लोअर होज पाइप जाता है जो इंजन में जाता है। ये आपका इंजन है, ठीक है। तो ये इंजन से निकलने वाला, यहां इंजन से आ रहा है और ये जा रहा है। यहां थर्मोस्टेट होता है भाई, थर्मोस्टेट यहां होता है। थर्मोस्टेट क्या करता है, यहां वाटर बॉडी होती है, वाटर बॉडी, ठीक है। अब ये क्या काम करेगा, इंजन का पानी अगर गर्म होगा, गर्म होगा तो थर्मोस्टेट वाल्व खुला रहेगा और इस गर्म पानी को कहां भेजेगा, इस रेडिएटर में भेज देगा और रेडिएटर इसको ठंडा करेगा और ठंडा पानी वापस यहां ठंडा रहेगा पानी भाई, और यहां क्या रहेगा, गर्म रहेगा। रेडिएटर के अपर होज पाइप, अपर टैंक में गर्म पानी होता है, रेडिएटर के लोअर होज पाइप या लोअर टैंक में ठंडा पानी रहता है जो इंजन को ठंडा करता है।
अगर पानी गर्म हुआ तो थर्मोस्टेट वाल्व क्या रहेगा? ओपन रहेगा और पानी रेडिएटर में जाकर ठंडा होता रहेगा। पानी अगर ऑलरेडी ठंडा है तो ये थर्मोस्टेट वाल्व जो क्या करेगा? ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा और ये पानी अब इस रेडिएटर को ना भेजे, इस वाटर बॉडी को भेजेगा, वाटर बॉडी को भेज के फिर से ये जो है इस पाइप से मिल जाएगा और पानी यहाँ से सर्कुलेट होके इंजन में ही वापस चला जाएगा। कहने का मतलब है पानी अगर इंजन से ठंडा आ रहा है ऑलरेडी तो वो थर्मोस्टेट वाल्व बंद रहेगा, जिस कारण पानी इंजन का जो है वो वापस वाटर बॉडी से होते हुए फिर से इंजन में चला जाएगा, रेडिएटर की ओर नहीं जाएगा। हम कह सकते हैं थर्मोस्टेट प्रणाली जो है वो कूलिंग सिस्टम को एक्टिव और इनएक्टिव यानी चालू और बंद करने का काम करती है। इसीलिए इस प्रश्न में पूछा है कि थर्मोस्टेट वाल्व किस प्रणाली का भाग है, तो इग्निशन प्रणाली, कूलिंग प्रणाली, स्टीयरिंग प्रणाली, लुब्रिकेशन सिस्टम। आप सभी को पता है कूलिंग सिस्टम का पार्ट होगा, मैंने समझा दिया है। इंजन और रेडिएटर के बीच में थर्मोस्टेट वाल्व लगा रहता है जो कि ऑन और ऑफ होकर कूलिंग सिस्टम को ऑन और ऑफ करने का काम करता है। प्रश्न संख्या बारह, एक त्रिभुज में क्रॉस बना हुआ है, मतलब कि ये चौराया है। क्रॉस कहां होता है? जहां चौराया होता है। तो यहाँ पर हो जाएगा option number B right answer. प्रश्न संख्या तेरह, निम्नलिखित में से कौन सीआई इंजन के लिए ईंधन सप्लाई घटक नहीं है? सीआई का मतलब क्या होता है आप सभी को पता होना चाहिए। सीआई बराबर होता है compression, compression ignition, compression ignition, ठीक है। अब दूसरा होता है एसआई। एसआई का मतलब होता है spark ignition, spark, spark ignition. अब आप कहेंगे सर क्या फर्क है? आप सभी को पता है कि जो स्पार्क इग्निशन होता है वो पेट्रोल इंजन होता है जिसमें स्पार्क प्लग होता है। सीआई इग्निशन का मतलब कंप्रेशन पे काम करता है, डीजल गाड़ी होती है। यह फर्क होता है दोनों में भाई, ठीक है। तो यहाँ पर सीआई इंजन का घटक फ्यूल सप्लाई सिस्टम का पार्ट नहीं है। फ्यूल लाइन होता है, fuel tank, air cleaner, fuel injector. तो ईंधन सप्लाई का पूछा तो फिर हवा कहाँ से आ गई? ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। जब कोई वाहन चमकती लाल, चमकती लाल या नीली बत्ती के साथ समीप आ रहा है तो आपको क्या करना चाहिए? लाल या नीली बत्ती फ्लैशिंग चमकने का मतलब है कोई इमरजेंसी लाइट है। क्या है? इमरजेंसी लाइट है। इमरजेंसी लाइट होगी तो आपका दायित्व बनता है कि आप अपनी व्हीकल को लेफ्ट साइड में रखते हुए उस गाड़ी को रास्ता देंगे आगे निकलने के लिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो धारा 194 ई दस हजार का जुर्माना यहाँ पे आपके ऊपर लगाया जा सकता है। आपको ऐसा नहीं करना, वाहन को अनदेखा करना गलत, वाहन की गति बढ़ा लेना गलत, अपने वाहन को सड़क के बाईं ओर रखें, गति धीमी करें, ऑप्शन सी ठीक है। आप जहाँ हैं वहीं रुक जाएँ, यह भी गलत है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा।
प्रश्न संख्या पंद्रह, ट्रैफिक लाइट सिग्नल के संचालन का क्रम क्या होगा? आप सभी को बता दूं मैं इसका हिंट, ऑप्शन कौन सा सही होगा आप लोग बताएंगे। सबसे पहले मैं देख लेता हूं, देखिए कौन ठीक है। सबसे मैं पहले माना कि ग्रीन लाइट है, ग्रीन लाइट ऑन है, आप जा रहे हैं, ग्रीन के बाद में येलो लाइट ऑन हो गई, येलो लाइट ऑन हो गई, इसका मतलब होगा कि जल्द ही रेड लाइट होने वाली है, तो आपको गाड़ी को धीमा कर लेना है, स्टॉप लाइन से पहले रोक लेना है। चौराहे के अंदर प्रवेश कर चुके हैं तो आपको चौराहे से तुरंत बाहर निकलना है। तो यहां पर येलो के बाद में रेड हो जाएगी, रेड के बाद में फिर से ग्रीन हो जाएगी, ग्रीन के बाद में फिर से वही बात, ट्रैफिक बढ़ जाएगा तो येलो लाइट हो जाएगी, और येलो के बाद में फिर से रेड हो जाएगी, और रेड के बाद से फिर से ग्रीन हो जाएगी। अब आप बताइए इनमें से कौन सा आंसर सही होगा, इसका कमेंट सेक्शन में आप जवाब बता दीजिए। जो बच्चे अच्छे पढ़ाई कर रहे हैं वो बिल्कुल इसका जवाब दे देंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह राइट आंसर ये होगा, ऐसा लिखकर आपको कमेंट करना है, या आपको इन ट्रैफिक सिग्नल की लाइट का संचालन का क्रम आपको लिखकर बताना है। प्रश्न संख्या सोलह, खाली स्थान रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन जहरीली गैस होती है। It is a colourless, odourless और टेस्टलेस पॉइजनिंग गैस। कौन सी है? आप सभी को पता होगा, कोई भी गाड़ी होती है वो एनओएक्स का जो उत्सर्जन करती है, CO2 का करती है, सीओ का करती है, ठीक है। तो इन गैसों का पॉल्यूशन करती है, हाइड्रोकार्बन भी निकालती है, आप सभी को पता होगा। तो ये जो इनमें से जो सबसे खतरनाक गैस होती है वो सीओ होती है, जिसे हम कार्बन मोनोऑक्साइड के नाम से जानते हैं, और ये सबसे घातक और सबसे खतरनाक गैस मानी जाती है। आप सभी को पता होगा कि एक गाड़ी पेट्रोल से चलती है, पेट्रोल से एक गाड़ी डीजल से चलती है। तो पेट्रोल गाड़ी से समस्या रहती है सीसा, लेड सीसा जो होता है, इससे ज्यादा पॉल्यूशन होता है। डीजल गाड़ी से हाइड्रोकार्बन की समस्या रहती है, जो कि आधा जला हुआ ईंधन वातावरण में जाता है। तो यहां पर ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा, जो कि कार्बन मोनोऑक्साइड इन दोनों ही से निकलने वाला पॉल्यूशन होता है, जो कि इसकी जो पॉल्यूशन की मात्रा होती है 0.03 परसेंट के आसपास होती है, बहुत कम मात्रा होती है लेकिन घातक होती है। यदि सड़क पर गाय खड़ी है तो आपको क्या करना चाहिए? What should be done if a cow is standing on the road? आप सभी को बता दूं जानकारी के लिए कि मैं बिल्कुल भी टाइम कंज्यूम नहीं करना चाहता, बिल्कुल भी फालतू की बातें यहां पर नहीं करनी, point of view direct question पे रहना चाहिए। तो यहां पर कि सड़क पर गाय आ गई है तो हमें क्या करना चाहिए? उसके सामने से आगे निकल जाना चाहिए, सड़क खाली होने तक प्रतीक्षा करनी चाहिए, धीरे धीरे हॉर्न बजाकर उस सड़क के किनारे करके आगे बढ़ना चाहिए, गाय की उपेक्षा करते हुए पीछे से तेजी से आगे बढ़ना चाहिए। आपको एक नेक व्यक्ति बनना है, इंसानियत दिखानी है, अच्छा ड्राइवर बनना है। इसीलिए आप सभी को पता है कोई भी जानवर होता है वो फ्रंट साइड में मूव करने के चांसेस ज्यादा रहते हैं, वो जिधर उसका मुंह रहता है वो उधर ही आगे बढ़ सकता है, वेग तो उसके गिर होता नहीं है।
क्या कभी किसी पशु के बैक गियर देखा है क्या? वो पीछे पीछे चलता है क्या? नहीं चलता, वो आगे ही चलता है हमेशा। तो कभी भी उसके आगे से गाड़ी को नहीं निकालना। तो ऑप्शन नंबर एक तो गलत हो जाएगा। सड़क खाली होने तक प्रतीक्षा करें, आप कब तक रुकेंगे, है ना? जानवर अपने आप कैसे वहां से जगह छोड़ेगा, तो गलत हो जाएगा। गाय की उपेक्षा करके तेजी से निकलना गलत हो जाएगा। आपको धीरे धीरे हॉर्न बजाना है, जिससे कि गाय जो है रोड के किनारे चली जाएगी और आप उसके पीछे से आगे निकल जाएंगे। Right answer option number C हो जाएगा। समझ में आया नहीं आया कोई बात नहीं, अच्छी बात है। प्रश्न संख्या अठारह, रेचन गैसें यानी कि रेचन गैसों की रासायनिक विशेषताओं को बदलकर विभिन्न प्रदूषकों के उत्सर्जन स्तर को नियंत्रित करने के लिए होता है। क्या होता है? प्यूरिफिकेशन यानी प्योर करने का काम, शुद्ध करने का काम, is done to control the emission levels of various pollutants by changing the chemical characteristic of the gases। यानी कि खतरनाक गैसों को साधारण, खतरनाक जो गैसें होती है जहरीली, उनको साधारण गैसों में बदलना, साधारण गैसों में बदलने का काम कौन करता है? तो वो करता है चारकोल कैनिस्टर, पीसीबी वाल और ईजीआर वाल और उत्प्रेरक परिवर्तक। उत्प्रेरक परिवर्तक को आप कैटेलिक कन्वर्टर कहते हैं, आप सभी को पता होगा। ईजीआर वाल आप सभी को पता है, ईजीआर वाल का मतलब होता है एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन, है ना। तो ये ईजीआर वाल जो होता है वो क्या काम करता है, जब कोई भी गाड़ी होती है तो वो चलती है, तो उसकी गाड़ी से अगर जो ईंधन होता है पेट्रोल या डीजल, वो बिना जले हुए अगर एग्जॉस्ट गैस के रूप में बाहर निकल रहा है तो उससे पॉल्यूशन बढ़ेगा और एग्जॉस्ट गैस में पूरा फ्यूल बिना जले हुए निकल जाएगा। इस प्रक्रिया को रोकने के लिए ईजीआर वाल होता है जो कि धुएं के साथ में निकलने वाले बिना जले हुए फ्यूल को वापस इंजन में भेजने का काम ईजीआर वाल के माध्यम से किया जाता है, जिससे कि पॉल्यूशन कम होता है। और ये ईजीआर वाल जो है एग्जॉस्ट सिस्टम, एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड और साइलेंसर के बीच में इंजन के पास में ही लगा रहता है। और इसमें इंजन के बाद में जो साइलेंसर में जाली लगी रहती है, उसी प्रकार की जाली लगी रहती है जो कि कैटेलिक कन्वर्टर के रूप में होती है। और इसके साथ भी एक प्रकार का एक मतलब कि कैटेलिक कन्वर्टर होता है जो उन गैसों के प्रभाव को कम करके उनकी कालिख को सोखते हुए फिर से इंजन के अंदर गैसों को भेजने का काम ईजीआर वाल के माध्यम से किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहां पे डी राइट आंसर हो जाएगा कि उत्प्रेरक परिवर्तन होता है एग्जॉस्ट सिस्टम का पार्ट, एग्जॉस्ट सिस्टम का पार्ट होता है। और ये क्या काम करता है, खतरनाक गैसों के प्रभाव को कम करके और इनको वातावरण में कम प्रभाव के साथ में साधारण गैसों के रूप में परिवर्तन करके भेजता है, जिससे पॉल्यूशन कम होता है। भारत में उन्नीस सौ बानवे में पहली बार इस कैटेलिक कन्वर्टर का उपयोग किया गया और भारत स्टेज बी एस थर्ड में इसे अनिवार्य कर दिया गया कि प्रत्येक गाड़ी में 2005 के बाद में हर गाड़ी में कैटेलिक कन्वर्टर होगा।
और वर्तमान में भारत में बी एस सिक्स चल रहा है और ये बी एस सिक्स की जो गाड़ियां हैं इसमें सबसे लेटेस्ट प्रकार का जो कैटेलिटिक कन्वर्टर आ गया है। ये बातें मैं आपको बताना चाह रहा हूं। प्रश्न संख्या 19, एक संपूर्ण यानी परफेक्ट ईंधन दहन में हवा में मौजूद ऑक्सीजन ईंधन में मौजूद सभी हाइड्रोजन को खालिस्तान में बदल देती है। आप सभी को पता होगा जब फ्यूल को जलाया जाता है तो उसके साथ में हवा को मिलाया जाता है। वो जो वातावरण है, वातावरण में सभी प्रकार की गैसें होती है, वो चाहे नाइट्रोजन की बात करें, चाहे ऑक्सीजन की बात करें, चाहे अन्य गैसों की बात करें। तो यहां पर जो बात हुई है कि जो हाइड्रोजन गैस होगी इसको किसमें बदला जाएगा, तो आप सभी को पता है जो हाइड्रोजन होगा, हाइड्रोजन इसे ऑक्सीजन के साथ में मिलकर एक नई गैस बनाएगा जो कि बन जाएगी H2O। हाइड्रोजन के दो कण होंगे, ऑक्सीजन का एक कण होगा, जिससे कि बन जाएगा जल वाष्प। जल वाष्प क्या बन जाएगा? जल वाष्प बन जाएगा। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी को पता है ना जल किससे बनता है। प्रश्न संख्या 20, इष्टतम प्रदर्शन प्राप्त करने और इंजन के शक्ति निर्गत यानी कि पावर आउटपुट मितव्ययिता को बढ़ाने के लिए एक आंतरिक दहन इंजन का समायोजन होता है। It is the adjustment of an internal combustion engine to achieve optimum performance and to increase the engine power output and economy. यानी कि इष्टतम प्रदर्शन करने के लिए जो इंजन की शक्ति निर्गत है उसके बारे में और जो एक बिना फालतू मितव्ययिता को बढ़ाने के लिए एक होता है अपव्यय, एक तो होता है अपव्यय, ठीक है, एक होता है मितव्यय यानी कम खर्चीला, ये तो है अधिक खर्चना यानी बिना काम, और ये होता है कम खर्चना। तो आप लोगों को कम से कम मितव्ययता को बढ़ाना है, यानी आपको फ्यूल की मात्रा को कम से कम कंज्यूम करना है। इसके लिए आप लोगों को क्या एक इंटरनल कंबशन इंजन में क्या करना चाहिए, तो यहां पर देखो मिरर ट्यूनिंग, मिरर से यार माइलेज का कोई मतलब नहीं है, टायर से टायर में प्रेशर ठीक रहेगी कोई बात नहीं, सीट ट्यूनिंग ये भी सीट तैयार, इससे माइलेज पे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। इंजन ट्यूनिंग बिल्कुल, अब देखो इंजन ट्यूनिंग क्या होता है, जब आप गाड़ी की सर्विस करवाते हैं तो इंजन की ट्यूनिंग भी करवा सकते हैं। मोस्टली इंजन की ट्यूनिंग 12 महीने 6 महीने से करवाई जाती है। एक्चुअल में इंजन ट्यूनिंग होता क्या है, आप बार बार आप सभी को पता है क्लच की, गियर बॉक्स की, इंजन की जो कैपेसिटी होती है, पावर होती है, इसमें विकार आ जाता है। और आप कभी हैवी लोड में, कभी कम लोड में, आप मतलब कि प्रॉपर वे में इंजन ऑयल नहीं रखते और नहीं रखते, तो इस तरीके से क्या है इंजन की जो आवाज है उसमें विकार आ जाता है, उसमें बदलाव आ जाता है। तो आप सोचिए कि इंजन की आवाज बदली क्यों, बदली तभी है ना जब आपका इंजन जो पहले काम कर रहा था उस तरीके से काम नहीं कर रहा है। और वो कब नहीं करेगा? जब आपके इंजन में या तो इंजन ने सर्विस ले ली है, पिस्टन की रिंगें घिस गई है, इंजन तेल ज्यादा खा रहा होगा, इंजन मतलब कि इंजन का सिलेंडर बोर घिस गया है जो कंप्रेसर नहीं बना पा रहा है, इंजन काम आ गया है, इंजन के अंदर जो एयर फिल्टर उसके माध्यम से जो मिट्टी है वो जाती रही है जिससे कि लीकेज की मात्रा बढ़ गई है। तो इस टाइप की चीजें होगी तो इंजन की आवाज बदल जाएगी। तो इस बदली हुई आवाज को सही कराना ही इंजन ट्यूनिंग कहलाता है, जिससे कि गाड़ी का माइलेज कम हो जाएगा, गाड़ी धुआं नहीं देगी, गाड़ी का माइलेज और आवाज दोनों अच्छी हो जाएगी। तो वो होती है इंजन की ट्यूनिंग। तो आप बिना फालतू का फ्यूल बचाने के लिए, कंज्यूम बचाने के लिए आप इंजन की ट्यूनिंग करवा सकते हैं। बात याद रखना कि इंजन ट्यूनिंग में गाड़ी के इंजन की आवाज बदल जाती है, खराब हो जाती है, उसको ठीक करना ही इंजन ट्यूनिंग कहलाता है। प्रश्न संख्या 21, निम्नलिखित में से किस वाहन को पीयूसी प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है? जो वाहन पॉल्यूशन करेगा उन सभी वाहनों को पीयूसी प्रमाण पत्र की आवश्यकता होती है। देखो दो नाम आते हैं, पीयूसी, एक आता है पीयूसीसी, दोनों का नाम याद रखना। पीयूसी का मतलब है पॉल्यूशन अंडर कंट्रोल, इतना ही, पॉल्यूशन अंडर कंट्रोल। पीयूसीसी का मतलब है pollution under control certificate, certificate नाम और आपको जोड़ना है। और पीयूसी जो प्रमाण पत्र होता है वो BS, BS four plus six, plus six की जो गाड़ियां हैं इनके लिए 12 मंथ के लिए काम में आता है या इसकी वैलिडिटी रहती है। लेकिन बीएस वन सेकेंड और थर्ड की जो गाड़ियां हैं इनका 6 मंथ का ही बनाया जाता है। इसके अलावा आपने पीयूसी नहीं बनवाया तो धारा 190 की उपधारा 2 के तहत अधिकतम जुर्माना 10,000 तक हो सकता है, आपके ऊपर लगाया जा सकता है। इसके अलावा आप लोगों को ध्यान रखना है पॉल्यूशन पीयूसी जो होगा वो कौन से फॉर्म के अंदर दिया जाएगा, तो वो फॉर्म होगा 38। तो ये सारी के सारी जो चीजें हैं आप लोगों को यहां पर याद रखनी है। हालांकि थोड़ा सा यार मैं कंफ्यूज हूं कि पीयूसी सर्टिफिकेट कौन से फॉर्म में दिया जाएगा, या तो 38 होगा या 59 होगा, है ना, देखना पड़ेगा, मैं थोड़ा सा खुद कंफ्यूजन में हूं अभी, ठीक है। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए आप लोगों को किसी को याद है तो 38 फॉर्म है वो किसके लिए है। अब दोनों के लिए, चलो मुझे याद आ गया है, मैं आप लोगों से एक सवाल पूछता हूं, इन दोनों में से एक तो पीयूसी का है और एक आपके फिटनेस का है, फिटनेस सर्टिफिकेट का है। आप लोग कमेंट सेक्शन में यह बता दीजिए कि कौन सा पीयूसी के लिए है और कौन सा फिटनेस सर्टिफिकेट के लिए है। दोनों फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो अब यहां पर है कि पीयूसी की आवश्यकता कौन से व्हीकल को नहीं होगी, जो व्हीकल पॉल्यूशन नहीं करेगा, सीधी सी बात, तो सीएनजी, पेट्रोल, डीजल तीनों व्हीकल पॉल्यूशन करेंगे। विद्युत यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल जो होगा वो पॉल्यूशन नहीं करता, इसीलिए डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। प्रश्न संख्या 22 आपके सामने आ चुका है।
निम्नलिखित में से कौन एक वाहन के इलेक्ट्रिक सिस्टम के स्टार्टिंग सिस्टम का हिस्सा है? इलेक्ट्रिक सिस्टम, लाइटिंग सिस्टम की बात हो रही है, जिसमें स्टार्ट करने का जो सिस्टम उसका पार्ट है, सिस्टम का पार्ट है। ईंधन gauge, fog lamp, headlight, battery. आप सभी को पता है गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए बैटरी की अति आवश्यकता होती है। एलएमवी गाड़ियां होती है, इनमें 12 वोल्टेज की बैटरी होती है। एचएमवी जो गाड़ियां होती है इनमें भी 12 प्लस 12 वोल्टेज की दो बैटरी इस्तेमाल होती है। एम्पियर की बात करता हूं, एम्पियर इसमें 65 से लेकर 75 तक होता है। इसके एम्पियर की बात करता हूं, एम्पियर यानी करंट, तो ये 120 से 150 एम्पियर के बीच में बैटरियां होती है। ये इनकी जो कैपेसिटी में फर्क होता है। दूसरी बात, ऑटोमोबाइल में गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए लेड एसिड, कौन सा लेड एसिड वाली बैटरी काम में ली जाती है। लेकिन जो बैटरी लाइट से चलती है गाड़ी, लाइट जो लाइट से चलने वाली, लाइट से चलने वाली जो गाड़ी होगी, लाइट से चलने वाली गाड़ी होगी, उस गाड़ी में लेड एसिड की बैटरी प्रयोग नहीं होती, उसमें लिथियम बैटरी का इस्तेमाल किया जाता है। अब लिथियम बैटरी एक प्रकार की सूखी बैटरी होती है और इसका फायदा बहुत ज्यादा है। पहली बात तो इसमें पावर ज्यादा होती है। क्या होती है? पावर अधिक होती है, पावर अधिक होती है। दूसरी बात, ये आसानी से इसको टॉप अप करने की आवश्यकता नहीं है भाई। दूसरी बात, टॉप अप की आवश्यकता नहीं होती। तीसरी बात, ये खराब कम होती है। क्यों होती है आप लोगों को बताऊं, 12 वोल्टेज की माना की बैटरी है तो इसमें 6 सेल हो गए, है ना। तो अब इसमें खराब होगा तो ये सभी सेल खराब नहीं हो सकते, केवल कोई एक सेल खराब होगा। तो आपको इसको बैटरी को खोलना है और इस एक ही सेल को बदलना है, पूरी बैटरी को एक्सचेंज नहीं करना। बल्कि जो लेड एसिड वाली बैटरियां होती है इनमें भी 6 सेल ही होते हैं, लेकिन इनमें से अगर कोई एक सेल भी खराब हो गया तो आपको बैटरी को एक्सचेंज ही करना पड़ेगा, वो बैटरी रिपेयरिंग आप नहीं करवा पाएंगे। इस टाइप की चीजें भी आपको बैटरी के बारे में याद रखना चाहिए। आप लोगों को मैं जो पढ़ा रहा हूं समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, वो आप लोग ही अपने कमेंट सेक्शन में एक राज सर के लिए अच्छा सा कमेंट आप कर सकते हैं अगर अच्छा लगे तो। साथियों दोस्तों, Whatsapp Group का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जहां पे आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती है। कोई भी आपकी ड्राइवर एग्जाम हो चाहिए तो बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है Whatsapp Group, उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सीधे व्हाट्सएप पे आपको हर अपडेट मिलती रहेगी। जब आप उस गोल चक्कर के करीब पहुंच रहे हैं जिसमें आप प्रवेश करने वाले हैं तो आपको क्या करना चाहिए? कोई भी गोल चक्कर है उसमें अगर आप प्रवेश कर रहे हैं तो आपको क्या करना है? धीमी गति से वृत्ताकार यातायात में चलते रहना है, धीमी गति से वृत्ताकार में केवल अंदरूनी लेन का उपयोग करना है, दाईं ओर से आने वाले वाहनों को रास्ते देना चाहिए, केवल बाहरी लेन का उपयोग करना चाहिए। देखो आप धीमा तो चल सकते हैं, लेकिन जब आप किसी गोल चक्कर में प्रवेश करेंगे तो आपके राइट साइड से जो व्हीकल आ रहे हैं उनको आपको रास्ता देना चाहिए। किसी भी रोड पे आप एंटर कर रहे हैं तो मुख्य सड़क पर प्रवेश करते समय राइट साइड से आने वाली व्हीकल को आपको रास्ता देना चाहिए। इसीलिए बड़ी सड़कों पर छोटी सड़कों का जो प्रवेश मार्ग होता है वहां पर गिव वे का संकेत होता है और इस गिव वे का जो मतलब होता है उल्टा त्रिभुज में यह होता है। इसका मतलब यह होता है कि मेन सड़क पर जो गाड़ियां चल रही है उनको आपके कारण कोई भी दुविधा नहीं होनी चाहिए। तो option number C right answer यहां पे हो जाएगा। प्रश्न संख्या आप लोगों के सामने 24 आ चुका है। परिवहन के संदर्भ में पीयूसी का पूर्ण रूप, पीयूसी का पूरा नाम क्या होना चाहिए? पॉल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। पीयूसी नहीं बनाएंगे, धारा 190 की उपधारा 2, अधिकतम 10,000 का जुर्माना हो सकता है, कई एग्जाम में 2,000 माना गया है और इसको भी राइट आंसर माना गया है, आप याद रखना एग्जाम के अंदर। कार के एयर कंडीशनिंग सिस्टम में कंप्रेसर बेल्ट ड्राइव के माध्यम से द्वारा संचालित होता है। आप सभी को पता होगा, जब हम गाड़ी में एसी चलाते हैं, गाड़ी में, गाड़ी में एसी ऑन करते हैं तो इंजन पर दबाव बढ़ता है, दबाव बढ़ता है, तभी हम कहते हैं ना गाड़ी माइलेज कम देगी। तो क्यों होता है? इंजन जो होता है, इंजन की जो मेन शाफ्ट होती है, इस शाफ्ट के ऊपर हम इस कंप्रेसर का क्या करेंगे, इस कंप्रेसर का लोड चढ़ा देंगे तो क्या होगा, ये इंजन के ऊपर लोड बढ़ जाएगा, है ना। तो अब सीधी सी बात है, आप समझ गए होंगे कि ये कंप्रेसर जो होता है वो ड्राइव बेल्ट के माध्यम से, ये कंप्रेसर हो गया, ये ये हो गई, इन दोनों को एक बेल्ट के माध्यम से जोड़ दिया हमने, है ना। तो इसका कहने का मतलब है कि इस कंप्रेसर को कौन चलाता है, क्या बैटरी चलाती है, क्या इंजन चलाता है, क्या डिस्ट्रीब्यूटर चलाता है, क्या डायनेमो चलाता है? डायनेमो का काम तो बैटरी को चार्ज करना है, इंजन चलाता है। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आप नहीं समझे तो मैं बता दूं, इंजन शाफ्ट के ऊपर, कंप्रेसर के ऊपर, दोनों के ऊपर एक फैन बेल्ट चढ़ी रहती है, जो कि एसी के कंप्रेसर को ऑन करते ही इंजन के शाफ्ट के साथ में घूमना शुरू कर देता है। शुरू करते ही क्या होगा, एसी का लोड इंजन पे आ जाएगा, गाड़ी दब जाएगी, माइलेज कम हो जाएगा, एसी स्टार्ट, हम अंदर गाड़ी के अंदर मजे लेते रहेंगे ठंड का, ठीक है। बाहर चाहे पोल्यूशन बढ़े तो बढ़े, हमें कोई मतलब नहीं, हमें मतलब है अपने आप से, एसी से। चलो कोई बात नहीं, आ गई गाड़ी के एसी की बात। तो ये हमने 25 क्वेश्चन जो आपके ड्राइविंग और व्हीकल मेंटेनेंस पोर्शन से आपके एग्जाम में जो आ सकते हैं, उनका बेस्ट से बेस्ट सॉल्यूशन आप लोगों को यहां पर मैंने बताने का, आप लोगों को समझाने का प्रयास किया है। आपको समझ में आया होगा, नहीं आया है तो कसम से आपको अपने एग्जाम की कसम है झूठ मत बोलना। समझ में आया तो एक छोटा सा वैल्यूएबल कमेंट आप हमारे लिए कर सकते हैं, उससे हमारा एक मनोबल बढ़ेगा और आगे आपके लोगों के लिए और भी बेहतर तरीके से आप लोगों को गाइड करते रहेंगे, पढ़ाते रहेंगे और हमारा साथ बना रहेगा। आपका सपना है उसके लिए हम यहां बैठे मेहनत कर रहे हैं, तो इसके लिए लाइक और शेयर और एक छोटा सा कमेंट तो बनता ही बनता है। जी हां दोस्तों, इसके अलावा आपका एग्जाम होगा उसमें 50 क्वेश्चन आएंगे, तो मैंने 25 क्वेश्चन करवा दिए हैं और 25 क्वेश्चन उत्तराखंड जीके के हैं जो कि आपको अपने स्तर पे करने हैं।
तो यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ फटाफट और आंसर भी बता देता हूँ, बाकी आप इनको आप स्वयं किस तरह पे देखना, क्योंकि उत्तराखंड का जीके मुझे खुद को नहीं आता भाई, मैं आपको स्टडी नहीं करवा सकता, माफी चाहूँगा, विनम्र निवेदन है, उत्तराखंड का जीके आप स्वयं देखें। अगर किसी वीडियो में मैंने उत्तराखंड के जीके के एक आध क्वेश्चन अगर गलत बता दिए तो वहां भी मैं माफी चाहूंगा भाई, मुझे माफ कर देना, ठीक है। प्रश्न संख्या 26, सहस्त्रधारा जलप्रपात उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? तो देहरादून में। गंगा नदी के किनारे स्थित हर की पौड़ी उत्तराखंड में कहां स्थित है? तो हरिद्वार में। ब्रिटिश सरकार के शासनकाल में उत्तर प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी निम्नलिखित में से किस नगर में होती थी? तो ये नैनीताल में। उत्तराखंड उच्च न्यायालय स्थित कहां पर है? तो ये नैनीताल में। उत्तराखंड में भारतीय सर्वेक्षण विभाग का कार्यक्रम निम्नलिखित में से किस नगर में स्थित होता है? देहरादून में। उत्तराखंड में स्थित मसूरी की लाल बहादुर शास्त्री अकादमी का निम्नलिखित में से किससे संबंध है? तो वो संबंध है आईएएस प्रशिक्षण से। कोटेश्वर गुफा किस जिले में स्थित है? रुद्रप्रयाग में। उत्तराखंड के पृथक्करण का मूल कारण क्या था? तो जो मूल कारण था वो था बी, यानी पर्वतीय जनों का पिछड़ापन व निर्धनता। पर्वतीय जनों का पिछड़ापन व निर्धनता। उत्तराखंड में स्थित ऋषिकेश तीर्थ स्थान किस नदी के किनारे स्थित है? तो यह है आपके गंगा नदी में। इनका आंसर क्या होगा? देखो मैंने एक नीचे कोड लिख रखा है, देखो इस टाइप का, इस पीडीएफ में। इस पीडीएफ में लास्ट डिजिट क्या है? इसमें देखो बी है, इसमें क्या है? ए है। तो जो लास्ट का जो है ना वही आपका राइट आंसर है। तो इसका गंगा हो जाएगा। उत्तराखंड हेतु गठित पहला आयोग था फजल अली आयोग। उत्तराखंड राज्य के देश की सीमाएं स्पर्श करती है तिब्बत और नेपाल की। उत्तराखंड राज्य का आकार कैसा है? आयताकार। उत्तराखंड में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? 70। उत्तराखंड राज्य का राजकीय पशु क्या है? कस्तूरी मृग। सारे राजकीय पशु पक्षी है ना, राजकीय नृत्य, ये सब याद कर लेना भाई, जो राज्य प्रतीक है ना उत्तराखंड के सारे के सारे। उत्तराखंड राज्य के पहले मुख्य सचिव कौन है? अशोक कांत शरण। किस मंदिर की तुलना अक्सर पेरू के माचू पिचू से की जाती है? तो कसार देवी मंदिर से। सोनप्रयाग किसके संगम पर स्थित है? मंदाकिनी और बासुकी। निम्नलिखित में से भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को की किस विश्व धरोहर स्थल सूची में कब शामिल किया गया? 2005 में। हाल ही में उत्तराखंड की नई पर्यटन नीति को कब मंजूरी मिली? 16 मार्च 2023 को। एक जिला एक उत्पाद में उत्तराखंड का कौन सा जिला देश भर में कृषि श्रेणी में दूसरे स्थान पर रहा है? उत्तरकाशी। टाइफाइड रोग किसके कारण फैलता है? दूषित पानी से। तंबाकू नियंत्रण के बनाए एक्ट का नाम क्या है? सोपटा, को, को, सोटपा, कोटपा, कोटपा, लोटपा। क्या गजब नाम है, सोटपा इसका नाम है भाई, सी ओ टी पी ए, ठीक है। अगला प्रश्न, एड्स किसके कारण फैलता है? तो संक्रमित सुई या सिरिंज के उपयोग के कारण क्या है, एड्स फैलता है। तो ये था एड्स के बारे में। जनरल साइंस के बारे में भी तीन क्वेश्चन आप लोगों के लिए आएंगे, तो अच्छी तैयारी कीजिए। सभी को बेस्ट ऑफ लक। आप लोगों को कल के एग्जाम के लिए ढेर सारी शुभकामना और हार्दिक आशीर्वाद आपको देना चाहूंगा। भगवान आपका एग्जाम अच्छा लेकर जाए, इसी उम्मीद के साथ में अभी इस सेशन को विराम देना चाहूंगा। Thank you so much. Vande Mataram.